नमस्कार दोस्तों, CrescentEducationClasses में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों हमने विशेष सीरीज चलाई है जिसका नाम है उत्तराखंड परीक्षा वाणी सीरीज। दोस्तों इसमें हम परीक्षा वाणी जो कि उत्तराखंड की मुख्य बुक है उसके सभी प्रैक्टिस सेट्स आपको करवा रहे हैं एक के बाद एक। आज का टॉपिक है उत्तराखंड का इतिहास। इसमें हम दोस्तों उत्तराखंड का चाहे प्राचीन हो, चाहे मध्य इतिहास हो या फिर उत्तराखंड का आधुनिक इतिहास, उस पर आधारित आपको दोस्तों एक सौ पचानवे एम सी क्यू करवाएंगे। एक सौ पचानवे एम सी क्यू करने के बाद दोस्तों आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाएगा, इसलिए हमने इन क्लासेस का नाम बूस्टर क्लासेस रखा है। दोस्तों पीसीएस का एग्जाम है तीन अप्रैल को, आर ओ ए आर ओ महाधिवक्ता कार्यालय के अंतर्गत जो पोस्ट निकली है उसका एग्जाम है सत्ताईस मार्च। तो कोशिश यही है कि इन दो एग्जाम से पहले पहले इस सीरीज़ को कंप्लीट कर दें। उत्तराखंड जो परीक्षा वाणी है, जो लेटेस्ट बुक है, उसके सभी प्रैक्टिस सेट आपको करवा दें। तो दोस्तों आज की वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करें अगर आपका एग्जाम है तो। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप अन्य एग्जाम की भी तैयारी करते हैं जैसे पुलिस है, patwari है, तो उनके लिए भी ये फायदेमंद है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए क्या नाम प्रयुक्त किया गया है? केदारखंड, मानसखंड, हिमवंत या फिर इनमें से कोई नहीं। स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए कौन सा नाम है दोस्तों? ये है केदारखंड, जबकि कुमाऊं के लिए मानसखंड। ठीक है, हिमवंत किसका नाम है? पूरे उत्तराखंड का नाम है, ध्यान रखना। लेकिन किसमें? जो आपके बौद्ध साहित्य, पाली भाषा वाले ग्रंथ है बौद्ध साहित्य के, तो उसमें हिमवंत पूरे उत्तराखंड के लिए नाम प्रयुक्त किया गया है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे। निम्न में से किस क्षेत्र को कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है? तो किसको बोला जाता है? देखिए पीसीएस परीक्षा में आ रखा है, प्रवक्ता परीक्षा में आ रखा है, तो सल्ट क्षेत्र को दोस्तों कुमाऊं का बारदोली कहा जाता है। कुमाऊं का बारदोली की संज्ञा इसको किसने दी, ये पूछा जाता है। महात्मा गांधी ने दी थी। स्वाधीनता संग्राम में इस क्षेत्र की बहुत अच्छी भूमिका रही थी। खुमाण यहाँ पर जो क्षेत्र है, ठीक है, यहाँ पर प्रति पाँच सितंबर को शहीद दिवस मनाया जाता है। ठीक है, सल्ट की घटना कब हुई थी ये पूछा जाता है, तो पाँच सितंबर उन्नीस सौ बयालीस को यहाँ पर सल्ट की घटना हुई थी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अशोककालीन शिलालेख राज्य के किस स्थान से मिला है? ठीक है, अशोककालीन शिलालेख जो कि राज्य का सबसे पुराना शिलालेख है। ठीक है, इस पर बहुत सारे प्रश्न आते हैं। तो ये किस स्थान से मिला है दोस्तों? ये कालसी में मिला है। ठीक है, कालसी एक्चुअली देहरादून में ही है, लेकिन मोर पर्टिकुलर अगर प्लेस की बात करी जाएंगी तो ये आपका क्या है दोस्तों, ये कालसी कहाँ पर मिला है, सॉरी अशोककालीन शिलालेख कहाँ पर मिला है? कालसी में दोस्तों मिला है। ठीक है, कभी कभार दोस्तों इसमें ये भी पूछा जाता है कि कितने ईस्वी पूर्व का है, तो ये दो सौ सत्तावन दोस्तों ईस्वी पूर्व का है। ठीक है, प्राकृत भाषा और ब्राह्मी भाषा में दोस्तों यह लेख मिला है। ठीक है, इस अभिलेख में यहाँ के निवासियों को पुलिंद बोला गया है और इस क्षेत्र के लिए अपरांत शब्द का प्रयोग किया गया है। ये सभी प्रश्न इससे बन जाते हैं। ठीक है, अगला देखिए, कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना पौड़ी गढ़वाल स्थित कण्वाश्रम में की थी, जो कि किसी नदी के तट पर था। तो किस नदी के तट पर था दोस्तों? वो था मालिनी नदी के तट पर। प्रवक्ता परीक्षा 2004 में आ रखा है। तो यहाँ से आपका क्वेश्चन से ही कई सारे आपके क्वेश्चंस निकल के आ जाते हैं। भाई कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना कहाँ पर की थी? ये की थी पौड़ी गढ़वाल में, जो कण्वाश्रम है, ठीक है। और वो किस नदी पर स्थित है दोस्तों? ये मालिनी नदी के किनारे स्थित है, ठीक है। अभी बहुत सारे प्रश्न डिस्कस करने हैं तो कई सारे फैक्ट्स डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे फैक्ट्स बन जाते हैं, लेकिन फिलहाल 195 एमसीक्यू भी अपने आप में कम नहीं होते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला देखो, निम्न में से कौन एक उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है? प्रवक्ता परीक्षा 2004 में आया है। हरिकृष्ण रतूड़ी, बद्रीदत्त पांडे, चंद्र सिंह गढ़वाली या फिर शिव प्रसाद डबराल चारण। देखिए इसमें चंद्र सिंह गढ़वाली दोस्तों उत्तराखंड के इतिहासकार नहीं है। दोस्तों ये कौन है? पेशावर कांड के नायक। देखिए 23 अप्रैल 1930 को पेशावर में गढ़वाल राइफल के सैनिक थे, वो कौन थे? चंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है। ये इनके कैप्टन थे, दो बटे अट्ठारह गढ़वाल राइफल थी। तो इन्होंने निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेनानियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था और फिर इन पर केस भी चला था, जेल में डाला गया था। तो पेशावर कांड के नायक थे, ठीक है। तो हर चंद्र सिंह गढ़वाली दोस्तों क्या है? पेशावर कांड के नायक है। हरिकृष्ण रतूड़ी दोस्तों इतिहासकार रहे हैं, इन्होंने गढ़वाल का इतिहास लिखी है। बद्रीदत्त पांडे कुमाऊं का इतिहास, शिव प्रसाद डबराल चारण जो कि इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड के नाम से भी जाने जाते हैं, तो उत्तराखंड का इतिहास दोस्तों इन्होंने लिखी है, ठीक है। ये सब चीज़ें थोड़ा सा आप ध्यान में रखना, ठीक। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, कुमाऊं में गोरखा शासन कब स्थापित हुआ? कुमाऊं में गोरखा शासन 1790, 1792, 1815 या फिर 1865। तो इसका राइट आंसर है 1790 में, ठीक है। 1790 में युद्ध हुआ था राजा महेंद्र चंद और गोरखाओं के बीच में, ठीक है। इस युद्ध को हवलबाग का युद्ध बोला जाता है, ठीक है। तो इस युद्ध में क्या हुआ था कि महेंद्र चंद हो गए थे पराजित और जो गोरखा थे इन्होंने समस्त कुमाऊं क्षेत्र पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया था और यहीं से चंद वंश का अंत हो जाता है। तो महेंद्र चंद क्या थे दोस्तों? अंतिम राजा थे चंद वंश के, ठीक। और इसके बाद गढ़वाल में इन्होंने 1804 में क्या किया? कब्जा किया, ठीक है। हालांकि इन्होंने सत्रह सौ इक्यानवे बयानवे में भी प्रयास किया था गढ़वाल में युद्ध करने का, जिसको लंगूरगढ़ का युद्ध बोला जाता है, लेकिन उसमें ये असफल रहे थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। विशेष रूप से किस देवता से कटारमल मंदिर संबंधित है? कटारमल जो मंदिर है दोस्तों ये कहाँ पर है? कोसी कटारमल अल्मोड़ा में दोस्तों अवस्थित है और ये सूर्य से संबंधित है, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न, मुगल शहजादा जिसने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया था, मुगल शहजादा, ठीक है, कौन था? वो था सुलेमान सिको, ठीक है। मुगल शहजादा सुलेमान सिको था दोस्तों। ये पृथ्वीपति शाह के टाइम पर, पृथ्वीपति शाह कौन थे? पृथ्वीपति शाह दोस्तों क्या थे? गढ़वाल के उस समय पर पवार वंश के राजा थे, ठीक है। तो इनके समय पर ही मुगल शहजादा जो कि दारा शिकोह का पुत्र था सुलेमान सिको, ये आया था श्रीनगर गढ़वाल में, ठीक है। औरंगजेब के डर के कारण ये वहां से भाग कर आया था, ठीक है। तो सुलेमान सिको, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, टिहरी गढ़वाल में ढांडक आंदोलन संबंधित था। टिहरी गढ़वाल में ढांडक आंदोलन हुआ था, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। और ये किससे संबंधित था दोस्तों? ये मजदूरों से संबंधित आंदोलन था, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, टिहरी में डोला पालकी आंदोलन किससे संबंधित था? अब डोला पालकी आंदोलन भी किससे संबंधित था दोस्तों? ये टिहरी में ही हुआ था और ये किससे संबंधित था? ये शिल्पकारों से संबंधित था, ठीक है। शिल्पकार मतलब दलित लोग, ठीक है, मतलब कि उनको समाज में समान स्थिति दिलवाना था, तो उसके लिए ही ये आंदोलन किया गया था और इस आंदोलन के प्रवर्तक थे जयानंद भारती, ठीक है। जयानंद भारती बार बार ये पूछा जाता है, ठीक है। 1930 में इन्होंने इसका आंदोलन चलवाया था, ठीक है। और ये भी पूछा जाता है कि जो दलितों के लिए शिल्पकार शब्द का प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? 1911 में वो किया गया था मुंशी हरिप्रसाद टमटा के द्वारा किया गया था, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, ज़्यादा चीज़ें इसमें डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि बहुत सारे हमने क्वेश्चन करने हैं दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे यहाँ पर, कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? E Gardiner, Henry Ramsay, G W Traill या फिर जी एच ब्रैटन बैटन। तो इसका राइट आंसर है ई गार्डनर, ठीक है। अप्रैल 1815 में जब कुमाऊं पर अंग्रेजों ने अधिकार किया तो टिहरी रियासत को छोड़कर अन्य क्षेत्रों में उन्होंने अधिकार कर लिया, ठीक है। तो उसका जो प्रथम कमिश्नर दोस्तों ई गार्डनर को चुना गया था, जो मई 1815 में नियुक्त हुए थे, ठीक है। तो मई 1815 में कुमाऊं के प्रथम कमिश्नर बनकर आए थे कौन? ई गार्डनर, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, चांदपुर गढ़ का राज्य स्थित था पौड़ी, अल पिथौरागढ़, चमोली, अल्मोड़ा। क्या इसका राइट आंसर है दोस्तों? चमोली में ही अवस्थित था, ठीक है। देखिए जो कनकपाल हैं उनको माना जाता है कि उन्होंने परमार वंश की, पंवार वंश की स्थापना की थी 688 में, ठीक है। और ये कहाँ की थी? चांदपुरगढ़ चमोली में की थी, ठीक है। तो चांदपुरगढ़ चमोली में 688 ईस्वी में कनकपाल के द्वारा स्थापना की गई। तो चांदपुरगढ़ का जो राज्य था दोस्तों वो कहाँ था? चमोली था, ठीक है। बाद में फिर इसकी राजधानी चांदपुरगढ़ी से हटाकर श्रीनगर ले गए थे, ठीक है। फिर श्रीनगर लेने के बाद फिर ठीक है, तो ये ध्यान रखना कि बाद में जो इसकी राजधानी थी वो श्रीनगर ले गए थे, लेकिन पहले कहाँ थी इसकी दोस्तों? चांदपुर गढ़ी थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, उत्तराखंड के प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल गोविसाण की पहचान की गई है। भाई उत्तराखंड का जो प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल है गोविसाण, उसकी पहचान किसकी की गई है दोस्तों? काशीपुर में, ठीक है। कभी ये भी पूछा जाता है किसने पहचाना? कनिंघम ने, ठीक है। अगला देखेंगे, प्रसिद्ध गुफा शैलचित्र लाखू उडियार कहाँ पर अवस्थित है? देखिए कितने बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। तो लाखू उडियार दोस्तों ये हमारे उत्तराखंड का प्रागैतिहासिक काल का स्रोत है, ठीक है। तो लाखू उडियार दोस्तों कहाँ पर है? ये अल्मोड़ा में अवस्थित है, ठीक है, अल्मोड़ा में अवस्थित है, ठीक।
अगला देखेंगे अल्मोड़ा में कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो ये प्रश्न भी दोस्तों कई बार आ चुका है। अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1912 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। अगला देखेंगे चंदवंश का अंतिम राजा कौन था? तो चंदवंश का अंतिम राजा कौन था दोस्तों? महेंद्र चंद। अभी मैं आपको बता चुका हूँ, महेंद्र चंद ने हवलबाग का युद्ध लड़ा था और हवलबाग के युद्ध में दोस्तों वो गोरखाओं से हार गया था। तो वहीं से क्या हुआ था, चंदवंश का अंत हो गया था, ठीक है। तो चंदवंश का जो अंतिम राजा था दोस्तों वो कौन था? मोहन, सॉरी महेंद्र चंद था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला प्रश्न देखेंगे, टिहरी से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? टिहरी राज्य भारतीय गणतंत्र में 1949 में मिला, बिल्कुल सही। 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी राज्य को भारतीय गणतंत्र में शामिल किया गया, ठीक है। टिहरी बांध 1972 में प्रस्तावित किया गया, बिल्कुल सही है। टिहरी बांध ने टिहरी नगर को निगल लिया, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है। लेकिन विलय के पश्चात टिहरी क्षेत्र को काटकर एक मंडल के रूप में गठित किया गया, बिल्कुल गलत है। विलय के पश्चात दोस्तों टिहरी क्षेत्र को क्या किया गया, एक लास्ट में जिले के रूप में गठित किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, विलय के पश्चात टिहरी क्षेत्र को मंडल के रूप में नहीं गठित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि उत्तरांचल राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों कब हुई थी? 9 नवंबर 2000 को 13 हमारे हिमालय जिले को काटकर 27वें नंबर का राज्य बनाया गया, ठीक है। सरला बहन का मूल नाम क्या है? सरला बहन का मूल नाम दोस्तों क्या है? कैथरीन हेलीमन, ठीक है। ये प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी है दोस्तों, तो ये सरला बहन है और इनका नाम क्या है? कैथरीन हेलीमन, ठीक है। अगला देखेंगे बेगार आंदोलन कब और कहाँ से प्रारंभ हुआ? तो कुली बेगार आंदोलन दोस्तों कहाँ पर से आरंभ हुआ था? बागेश्वर में 13-14 जनवरी 1921 में, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में क्या हुआ था, बहुत सारे जो आंदोलनकारी थे इन्होंने क्या किया था, कुमाऊं में, सॉरी जो सरयू नदी है, सरयू नदी में जितने भी बेगार रजिस्टर्स है उनको बहा दिया था, ठीक है। क्योंकि होता क्या था कि जो अंग्रेज होते थे उनको एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ता था, तो उसके लिए क्या हुआ था कि वहाँ पर व्यवस्था की गई थी कुली की। कुली समझ रहे हैं ना कि जो सामान ढोते हैं एक गांव से दूसरे गांव, तो उनके रजिस्ट्रार बनाए गए थे, लेकिन उनको कोई भी तनख्वाह नहीं दी जाती थी, ठीक है। तो इसको क्या बोलते थे, कुली बेगार प्रथा बोलते थे कि यानी कि कुली का काम कर रहे हो वो भी बिना पगार के, ठीक है। तो ये जितने भी रजिस्टर मेंटेन किए थे तो इनको क्या किया था, सरयू नदी में प्रवाह कर दिया गया था। तो वहीं से ये आंदोलन शुरू हुआ था 13-14 जनवरी 1921 को बागेश्वर में, ठीक है। अगला देखेंगे उत्तरांचल का बारदोली किस स्थल को कहा गया है? तो भाई ये मैंने अभी आपको बताया था क्या, किसको क्या गया है। सो दोस्तों सल्ट को कहा गया है, ठीक है। सल्ट की घटना कब हुई थी, अभी मैंने आपको बताया 5 सितंबर उन्नीस सौ बयालीस को, ठीक है। अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना कब हुई, ये भी दोस्तों बहुत बार बार प्रश्न पूछा जाता है। तो अल्मोड़ा में होम रूल लीग की स्थापना दोस्तों कब हुई थी, उन्नीस सौ चौदह में हुई थी, ठीक है। 1914 में होम रूल लीग की स्थापना की गई थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, बहुत सारे क्वेश्चन है, 195 दोस्तों इस क्वेश्चन करने हैं तो बहुत ज़्यादा इसमें समय लग जाएगा अगर हम इसमें एक एक क्वेश्चन को डिस्कस करने बैठेंगे, ठीक है। ये बूस्टर क्लासेस है, बस आपको देखना है और बस कई सारे क्वेश्चन तो दोस्तों आपको ऑलरेडी आते होंगे, ठीक है। अगला देखेंगे कुमाऊं परिषद की स्थापना कब हुई थी, तो 1916 में दोस्तों कुमाऊं परिषद की स्थापना हुई थी, ठीक है। अगला देखेंगे रवाई कांड कहाँ हुआ था, जो रवाई कांड है दोस्तों ये कहाँ पर हुआ था, ये हुआ था तिलाड़ी में, ठीक है। इसको तिलाड़ी कांड भी बोला जाता है, ठीक है। तो रवाई कांड या तिलाड़ी कांड भी इसको बोलो, जो भी बोलोगे, तो ये कहाँ हुआ था दोस्तों, तिलाड़ी में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी किसे माना जाता है? भाई किसको माना जाता है कुमाऊं का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम सेनानी? कालू मेहरा को दोस्तों माना जाता है, ठीक है। इन्होंने एक गुप्त संगठन बनाया था क्रांतिवीर अठारह सौ सत्तावन के टाइम पर, ठीक है। तो कुमाऊं का प्रथम स्वाधीनता संग्राम सेनानी कालू मेहरा को माना जाता है, ठीक है। अगला देखेंगे, कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन 1886 में राज्य में से कौन उपस्थित हुए थे, ठीक है। तो कौन उपस्थित हुए थे दोस्तों, ये हुए थे ज्वालादत्त जोशी, ठीक है। तो ज्वालादत्त जोशी कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में राज्य में से उपस्थित हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन कब से प्रारंभ हुआ? तो दोस्तों शक्ति समाचार पत्र का प्रकाशन कब से हुआ था? 15 सितंबर दो हज़ार उन्नीस सौ अठारह से, ठीक है। 15 सितंबर 1918 से किसने? बद्रीदत्त पांडे ने, ठीक है। अल्मोड़ा अखबार बंद हो गया था तो उसके बाद 15 सितंबर 1918 को साप्ताहिक समाचार पत्र था शक्ति, इसका प्रकाशन किया था शुरू बद्रीदत्त पांडे ने, ठीक है। अगला देखेंगे, गांधी जी ने कुमाऊं की यात्रा सर्वप्रथम कब की थी? तो दोस्तों इन्होंने कब की थी? इन्होंने की थी 14 जून से 2 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस तक, ठीक है। तो यहाँ पर देखा जाए तो दोनों ही ऑप्शन है, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग से देखेंगे तो जून उन्नीस सौ उनतीस इसका सही होना चाहिए, ठीक है। 14 जून से लेके इन्होंने 2 जुलाई तक गांधी जी ने कुमाऊं क्षेत्र में यात्रा की थी, जैसे हल्द्वानी, भवाली, ताड़ीखेत, ठीक है, बागेश्वर, फिर लास्ट में फिर कौसानी आए थे, फिर कौसानी में 12 दिन रह के इन्होंने अनासक्ति योग नामक गीता की भूमिका लिखी थी, ठीक है। इन्होंने उस समय पे क्या बोला था, भारत का स्विट्जरलैंड इसको बोला था, ठीक है। अगला देखेंगे प्रश्न, उत्तराखंड में डोला पालकी आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? तो कौन थे दोस्तों? जयानंद भारती, 1930 में दोस्तों ये चला था और ये मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है, डोला पालकी आंदोलन, ठीक है। अगला देखेंगे, बिशनी देवी कौन थी दोस्तों? बिशनी देवी एक क्या थी? स्वतंत्रता सेनानी थी, ठीक है। नमक सत्याग्रह के दोस्तों समय पर अल्मोड़ा के नगर पालिका का जो भवन है ना, वहां पर बिशनी देवी शाह ने दोस्तों क्या किया था, उस समय पर तिरंगा फैलाया था, ठीक है। किसने महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था? तो किसने दोस्तों महात्मा गांधी जी की दांडी यात्रा में भाग लिया था?
भैरव दत्त जोशी ने, ठीक है। भैरव दत्त जोशी थे, इसके अलावा ज्योतिराम कांडपाल थे, गोरखवीर खड़क बहादुर थे, ठीक है। तो मतलब 78 सत्याग्रही थी, उसमें से तीन उत्तराखंड के थे, ज्योतिराम कांडपाल, भैरव दत्त जोशी और गोरखवीर खड़क बहादुर, ठीक है। अगला देखेंगे, गढ़ केसरी नाम से प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी कौन थे दोस्तों? वो थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, जिनको कि गढ़ केसरी नाम से जाना जाता है, ठीक है। भारत के स्वतंत्र होने के समय पर गढ़वाल का राजा कौन था? तो दोस्तों उस समय पर कौन थे? मानवेंद्र शाह, ठीक है। ये गढ़वाल के अंतिम राजा भी थे, ठीक है। <clears throat> अगला देखेंगे, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान गांधी जी किस स्थान पर बहुत दिनों तक रुके थे? तो भाई कितने दिनों तक रुके थे? बारह दिन तक, मैंने अभी आपको बताया कौसानी में, ठीक है। और यहाँ पर इन्होंने अनासक्ति योग नामक टीका लिखा था, ठीक है, गीता में, ठीक। अगला देखेंगे, टिहरी राज्य को किस तिथि को उत्तर प्रदेश में सम्मिलित किया गया? तो एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को दोस्तों ये इसको उत्तर प्रदेश में एक जिले के रूप में सम्मिलित किया गया था। इससे पहले ये क्या थी? स्वतंत्र रियासत थी, मतलब कि भारत में ही इसको एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास में मिलाया गया, उत्तर प्रदेश में सम्मिलित किया गया। जनवरी 1921 को निम्न में से किस स्थान पर सरयू नदी तट पर कुली बेगार न देने की शपथ ली गई? तो ये बागेश्वर में ली गई थी, ठीक है। उस समय पर चालीस हजार क्रांतिकारी थे बद्रीदत्त पांडे के नेतृत्व में, ठीक है। <clears throat> बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। अगला देखेंगे, चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद 25 जुलाई 1944 को किसका निधन हो गया था? ठीक है, तो चौरासी दिन की भूख हड़ताल के बाद दोस्तों 25 जुलाई 1954 को श्रीदेव सुमन का निधन हो गया था, ठीक है। बड़ा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और श्रीदेव सुमन से भी संबंधित बहुत बार प्रश्न आ जाते हैं, ठीक है। टिहरी राज्य आंदोलन में इनकी प्रमुख भूमिका रही है, ठीक है। और अनिश्चितकालीन भूख हड़ताल पर ये बैठे थे, चौरासी दिन बाद इनकी मृत्यु हो गई थी 25 जुलाई 1944 को। बहुत बार इनसे प्रश्न आते हैं, ठीक है। अगला देखेंगे, <clears throat> सल्ट की घटना किस वर्ष हुई? तो अभी मैंने आपको बताया 5 सितंबर 1942 को सल्ट की, भूमि, सल्ट की घटना हुई थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, अगला प्रश्न पूछा गया है कि भैया जो अल्मोड़ा अखबार है, ठीक है, उसका प्रकाशन किस वर्ष शुरू हुआ? तो कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था 1871 में, ठीक है। अल्मोड़ा में जो डिबेटिंग क्लब था ना, तो डिबेटिंग क्लब के द्वारा ही 1871 में अल्मोड़ा अखबार का साप्ताहिक प्रकाशन शुरू हुआ था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। महा महात्मा गांधी ने अनासक्ति योग टीका कहाँ लिखी? तो इसके बाद तो बहुत बार डिस्कस कर लिया भाई, कौसानी में, ठीक है। अगला देखेंगे, पेशावर कांड का नायक किसे बोला जाता है? अभी पेशावर कांड के बारे में बताया था, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली, ठीक है, 23 अप्रैल 1930 को, ठीक है। गढ़वाल राइफल्स की दो बटे अट्ठारह बटालियन, ठीक है। बहुत बार ये प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। अगला देखिए, श्रीदेव सुमन कब शहीद हुए? अभी बताया भाई कब हुए थे शहीद ये, 25 जुलाई 1944, ठीक है। बार बार ये प्रश्न रिपीट होते रहते हैं लेकिन अलग अलग स्टाइल में, ठीक है। अगला देखिए, कत्यूरी वंश का संस्थापक कौन था? ठीक है, अब ये इंपॉर्टेंट है, कत्यूरी राजवंश का दोस्तों संस्थापक कौन था? वो था बसंत देव, ठीक है। बसंत देव को कत्यूरी राजवंश का दोस्तों संस्थापक माना जाता है, ठीक है। अगला बढ़ेंगे, उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन कब और किसने किया? उत्तरांचल उत्थान परिषद, इसका गठन किया गया था दोस्तों एस एस जीना के द्वारा, यानी कि सोबन सिंह जीना के द्वारा 30 से 31 मई 1988 को, ठीक है। भाजपा के थे ये और इनके द्वारा ही दोस्तों उत्तरांचल उत्थान परिषद का गठन किया गया था, ठीक है। राज्य का प्रथम सेना स्वतंत्रता सेनानी किसको माना जाता है? कालू मेहरा को माना जाता है, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखेंगे, <clears throat> ये इंपॉर्टेंट है। ग्वारखिया उडियार दोस्तों कहाँ पर अवस्थित है? तो ग्वारखिया उडियार दोस्तों कहाँ पर अवस्थित है? चमोली में अवस्थित है। जैसे इससे पहले आया था कौन सा? लाखू उडियार पर आया था ना, तो ऐसे ही दोस्तों आपका क्या है, ग्वारखिया उडियार है। ग्वारखिया उडियार से भी बहुत बार प्रश्न आ जाते हैं, ठीक है। तो ग्वारखिया उडियार भी क्या है दोस्तों, इसके प्रागैतिहासिक काल, उत्तराखंड के प्रागैतिहासिक काल का प्रमुख दोस्तों ये स्रोत है, ठीक है। डुंगरी गांव है, वहां पर दोस्तों ये अवस्थित है। चमोली में अलकनंदा के नदी के किनारे एक डुंगरी गांव है दोस्तों, वहां पर ये अवस्थित है ग्वारखिया उडियार, ठीक है। उत्तरांचल राज्य निर्माण के समय केंद्र में किस पार्टी की सरकार थी? तो उस समय पर दोस्तों एनडीए की सरकार थी, यानी कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंसेस, जिसको हम क्या बोलेंगे, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, ठीक है। तो एनडीए की दोस्तों उस समय पर सरकार थी, ठीक है। अगला देखेंगे, <clears throat> गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में किया गया। किसके द्वारा किया गया दोस्तों? ये जयानंद भारती के द्वारा किया गया, ठीक है। सर्वदलित परिषद, और ये वैसे भी डोलापाल के आंदोलन के प्रवर्तक भी थे जयानंद भारती। तो गढ़वाल सर्वदलित परिषद का गठन 1928 में जयानंद भारती के द्वारा किया गया। देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना किसके द्वारा की गई? श्रीदेव सुमन के द्वारा की गई। और इसका उद्देश्य क्या था? टिहरी की जनता को राज्य कुशासन से मुक्त कराना। श्रीदेव सुमन के द्वारा देहरादून में प्रजामंडल की स्थापना की गई थी 1939 में, उन्नीस सौ उनचालीस में, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, <clears throat> निम्न राजा और उनके राजधानी किलों में कौन सुमेलित है, आपको बताना है, मतलब कि राजा और उनके किले या राजधानी आपको, ठीक है। देखिए कनकपाल देवलगढ़ गलत है, कनकपाल का क्या था? चांदपुरगढ़, ठीक है। अजयपाल का श्रीनगर, ठीक है, और अजयपाल से रिलेटेड है देवलगढ़, ठीक है। मानसा का भी फिर आपका श्रीनगर ही आएगा, ठीक है। सोमचंद का क्या आ जाएगा? राजबुंगा, तो सोमचंद राजबुंगा बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला देखेंगे, गढ़देश सेवा संघ का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो अगेन ये श्रीदेव सुमन के द्वारा किया गया था 1938 में, ठीक है। इसकी स्थापना कहाँ की गई थी पूछा जाता है, दिल्ली में इसकी स्थापना की गई थी श्रीदेव सुमन के द्वारा, ठीक है। अगला देखेंगे, <clears throat> नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, उत्तराखंड क्रांति दल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो वो कौन थे दोस्तों? DD Pant, professor DD Pant ने 1979 में मसूरी में दोस्तों उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना करी थी, ठीक है। अगला देखेंगे, <clears throat> देखिए उन्नीस सौ अड़सठ में खोजे गए लाखों गुफा जिसमें मानव तथा पशुओं के चित्र प्राप्त हुए हैं, बाड़ीछीना के पास दलपेंट पर स्थित है। तो लाखों डियार दोस्तों कहाँ पर है? ये अल्मोड़ा में अवस्थित है, ठीक है। 1968 में खोज हुई थी, ठीक है। अगला देखिए, उत्तराखंड के संबंध में सर्वप्रथम लिखित उल्लेख कहाँ मिलता है? उत्तराखंड के <clears throat> के संबंध में सबसे पहले जो लिखित उल्लेख है वो कहाँ पर मिलता है? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका राइट आंसर है ऋग्वेद में, ठीक है। ऋग्वेद में ही उत्तराखंड का सर्वप्रथम उल्लेख हमें मिलता है और इसमें क्या बोला गया है इसको? देवभूमि एवं मनुष्यों की पूर्ण भूमि बोला गया है, ठीक है। अगला देखेंगे किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द आया है। तो अभी मैंने आपको बताया देवभूमि इसमें इसको कहाँ बोला गया है दोस्तों, कहाँ बोला गया है? ऋग्वेद में बोला गया है। तो बी वाला ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट हो जाएगा। तो किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए देवभूमि शब्द प्रयोग किया गया है? ऋग्वेद में प्रयोग किया गया है, ठीक है। गढ़वाल के लिए केदारखंड एवं कुमाऊं के लिए मानसखंड शब्द का उल्लेख है दोस्तों किसमें है? यह है स्कंद पुराण में, ठीक है। अभी ये पहला प्रश्न भी आया था तो स्कंद पुराण में किया गया, ठीक है। अगला देखेंगे, स्कंद पुराण में माया क्षेत्र हरिद्वार से लेके हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को क्या बोला गया है, ठीक है। भाई माया क्षेत्र में हिमालय से लेकर <clears throat> जो आपका माया क्षेत्र हरिद्वार से लेकर हिमालय तक का जो क्षेत्र है दोस्तों वो कौन सा है? गढ़वाल क्षेत्र है, जिसको कि केदारखंड बोला गया है, ठीक है, केदारखंड बोला गया, ठीक है। अगला देखेंगे, नंदा देवी पर्वत से कालगिरी तक के क्षेत्र को क्या बोला गया है दोस्तों? इसको बोला गया कुमाऊं क्षेत्र है, तो यानी कि मानसखंड बोला गया है, ठीक है। अगला देखेंगे, पुराणों के अनुसार मानव के आदि पूर्व मनु का निवास और धन के देवता कुबेर की राजधानी बद्रिकाश्रम के पास किस स्थान पर थी? बड़ा अच्छा प्रश्न है। देखिए तो <clears throat> देखिए क्या क्या क्वेश्चन है कि भाई जो पुराणों के अनुसार मा, जो मानव है उसके आदिपुर मनु का जो निवास, ठीक है, और धन के देवता कुबेर, इसकी राजधानी दोस्तों कहाँ पर थी? ये थी दोस्तों अलकापुरी नामक स्थान पर, ठीक है। किस स्थान पर थी? अलकापुरी नामक स्थान पर थी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। वशिष्ठ गुफा व वशिष्ठ कुंड कहाँ पर अवस्थित है? ठीक है, वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम दोस्तों ये कहाँ पर अवस्थित है? टिहरी में दोस्तों ये अवस्थित है, ठीक है। विसोन नामक पर्वत है, विसोन नामक पर्वत है दोस्तों, ये यहाँ पर अवस्थित है, ठीक है। अगला देखेंगे, प्राचीन ग्रंथों में निम्न में से किसके लिए भृंगतुंग शब्द का प्रयोग किया गया है? बड़ा अच्छा प्रश्न है दोस्तों, भृंगतुंग का प्रयोग दोस्तों किया गया है केदारनाथ के लिए। ये प्रश्न भी पहले भी कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है। तो महाभारत का वन पर्व है, उसमें दोस्तों केदारनाथ है, उसके लिए भृंगतुंग शब्द का प्रयोग भी किया गया है, ठीक है। अगला देखेंगे, रामायणकालीन बाणासुर की राजधानी कौन सी थी? ठीक है, रामायणकालीन बाणासुर की राजधानी कौन सी थी? ठीक, तो इसका राइट आंसर क्या है? <clears throat> जोशी मठ यानी कि ज्योतिषपुर, ठीक है, ज्योतिषपुर या जोशीमठ बोलो तो यहीं पर रामायणकालीन बाणासुर की राजधानी थी, ठीक है। चक्रवर्ती सम्राट भरत जिनके नाम पर अपने देश का नाम भारत पड़ा, ठीक, तो इसका जन्म कहाँ हुआ था? ये भी देखिए एक ऐसा प्रश्न है जो कि बार बार आता रहता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? <clears throat> इसका राइट आंसर है, देखिए कहाँ पर हुआ था, कण्वाश्रम में, ठीक है, कण्वाश्रम में इसका जन्म हुआ था, ठीक है। ये वही कण्वाश्रम है जहाँ पर अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना की थी महाकवि कालिदास ने, ठीक है, मालिनी नदी के तट पर, ठीक है। वर्तमान में इस स्थान को चौखा घाट बोला जाता है। तो यहीं पर दोस्तों क्या हुआ था कि भरत का जन्म हुआ था, जिनके नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा, ठीक है। अगला देखेंगे, महाभारत के वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी कौन सी थी? ठीक है, महाभारत के वन पर्व के अनुसार पुलिंद राजाओं की <clears throat> जो पुलिंद राजा है सुबाहु, इनकी राजधानी कौन सी थी दोस्तों? श्रीनगर थी, ठीक है, कौन सी थी? श्रीनगर थी, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, गोरखाकालीन नैथना का किला, नैथना का किला कहाँ पर अवस्थित है? ये प्रश्न भी आ चुका है कई बार। तो नैथना का किला दोस्तों कहाँ पर है? ये है दोस्तों अल्मोड़ा में अवस्थित है, ठीक है, अल्मोड़ा में अवस्थित है नैथना का किला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है? किस ग्रंथ में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है? तो इसका राइट आंसर है ऐतरेय ब्राह्मण, ठीक है, ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड के लिए उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर माना जाता था कि उत्तर कुरु का निवास है, ठीक है, इसलिए इसका उत्तर कुरु शब्द का प्रयोग किया गया है, ठीक है। अल्मोड़ा के जाखन देवी मंदिर में किसके निवास की पुष्टि होती है? बड़ा इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी, और बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों यक्षों के निवास की पुष्टि होती है, ठीक है। अल्मोड़ा का जो जाखन देवी मंदिर है ये यक्ष के निवास की पुष्टि करता है, ठीक, तो यक्षों के निवास की यहाँ से पुष्टि होती है। चलिए आगे बढ़ेंगे। <clears throat> कनकपाल निम्न में से किस वंश का शासक था? तो इजी है, पवार वंश का दोस्तों शासक था। किसे मोहम्मद कुमाऊं का मोहम्मद तुगलक कहा जाता है? तो किसको बोला जाता है दोस्तों? देवी चंद को बोला जाता है, ठीक है। चंद राजाओं का राज्य चिन्ह क्या था दोस्तों? इनका राज्य चिन्ह था गाय, ठीक है। अब ये प्रश्न भी बहुत बार आ चुका है, इसके बारे में डिस्कस करने की आवश्यकता नहीं है। तो चंद राजाओं का जो दोस्तों राज्य चिन्ह था वो क्या थी? गाय थी, ठीक है। अगला बढ़ेंगे आगे। <clears throat> अल्मोड़ा में नंदा देवी की स्थापना किसने करवाई थी? भीष्मचंद ने, सोमचंद ने, ज्ञानचंद ने या फिर कल्याणचंद ने? इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? ज्ञानचंद के द्वारा ही अल्मोड़ा में नंदा देवी मंदिर की स्थापना करवाई गई थी, ठीक है। निम्न में से किस राजवंश को उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक राज्यवंश माना जाता है? तो दोस्तों वो कौन सा है? कार्तिकेयपुर राजवंश को दोस्तों माना जाता है प्रथम ऐतिहासिक राजवंश, ठीक है।
कार्तिकेयपुर राजवंश की दोस्तों क्या भाषा थी? तो इनकी राजभाषा दोस्तों क्या थी? संस्कृत थी, ठीक है। बहुत बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक। अगले देखेंगे, कार्तिकेयपुर शासकों के समय उत्तराखंड में निम्न में से किस प्रसिद्ध संत या सन्यासी का आगमन हुआ था? तो उस समय पर किसका आगमन हुआ था दोस्तों? इस समय पर कार्तिकेयपुर के टाइम पर किसका आगमन हुआ था? तो ये हुआ था आपके शंकराचार्य का, ठीक है। शंकराचार्य के सम शंकराचार्य का <clears throat> आगमन हुआ था कार्तिकेयपुर शासकों के समय पर, ठीक है। अगला देखेंगे, गांव में प्रधान मुखिया की नियुक्ति की प्रणाली किसके द्वारा दोस्तों शुरू की गई थी, ठीक है। तो ये किसके द्वारा दोस्तों शुरू की गई थी? भाई जो गांव में प्रधान है, मुखिया है, ठीक है, ये किसके द्वारा नियुक्ति किए गए थे? ये किए गए थे चंद शासकों के द्वारा, ठीक है, चंदों के द्वारा ये किया गया था, ठीक है। उत्तराखंड पर शासन करने वाली प्रथम राजनीतिक शक्ति कुणिंद किसके समकालीन थे, ठीक है। तो कुणिंद दोस्तों किसके समकालीन थे? कुणिंद दोस्तों किसके समकालीन थे? ये समकालीन थे मौर्यों के, ठीक है, मौर्यों के समकालीन थे, ठीक है। भाई जो अशोककालीन शिलालेख हमें मिला है जो कि 257 ईस्वी पूर्व का है, तो उससे पता चलता है, और वो देहरादून के क्षेत्र में मिला है कालसी में, तो वहाँ से इस चीज़ की पुष्टि होती है कि जो कुणिंद है वो समकालीन थे मौर्यों के, ठीक है। अगला देखेंगे। <clears throat> नेक्स्ट देखिए दोस्तों, कौन में से कौन सुमेलित नहीं आपको बताना है दोस्तों। वीरभद्र ऑफ कोर्स ऋषिकेश को बुलाया जाता था, गोविषाण यानी काशीपुर, मोर ध्वज है कोटद्वार, कालो टाटा ये टिहरी नहीं होगा दोस्तों, ये क्या होगा? लैंसडाउन, ठीक है। अगला देखेंगे, अ, अगला प्रश्न देखिए 78 वाला। देखिए चक्रवर्ती सम्राट भरत का जन्म उत्तराखंड में हुआ था, बिल्कुल सही है। आदि गुरु शंकराचार्य का जन्म उत्तराखंड में हुआ था, गलत है, ठीक है। अभी हमने बताया जो शंकराचार्य हैं तो वो तो आपके क्या हुआ था भाई, कार्तिकेयपुर के समय पर वो आए थे यहाँ पर, ठीक है। तो कार्तिकेयपुर शासन के टाइम समय पर ही दोस्तों क्या हुआ था, उत्तराखंड में इनका आगमन हुआ था शंकराचार्य का, ठीक है। तो इनका जन्म यहाँ नहीं हुआ था और पांडवों ने उत्तराखंड से स्वर्गारोहण किया था, ये भी दोस्तों सही है, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, पहला और तीसरा, ठीक है। अगला देखेंगे, तपोवन में किसने तपस्या की थी, ठीक। तो तपोवन में किसके द्वारा तपस्या की गई थी दोस्तों? लक्ष्मण के द्वारा की गई थी तपोवन में तपस्या। पाली भाषा में बौद्ध साहित्य में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए प्रयुक्त शब्द अब तो बहुत ईजी है, हिमवंत किया गया, ठीक है। आदि शंकराचार्य ने कब केदारनाथ तीर्थ में देह त्याग किया गया था, ठीक है। तो कब दोस्तों इनके द्वारा किया गया था, आदि शंकराचार्य ने केदारनाथ में दोस्तों अपने देह त्याग दिया था, तो इनके द्वारा कब किया गया था दोस्तों? ये किया गया था 820 ईस्वी में, ठीक है। तो 820 ईस्वी इसका राइट आंसर है, ठीक है। कुणिंद वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो कुणिंद वंश का दोस्तों सबसे शक्तिशाली कौन था दोस्तों? अमोघ भूति, ठीक है। अमोघ भूति सबसे शक्तिशाली दोस्तों इसका शासक था, ठीक है। दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम से दोस्तों कौन जुड़ा हुआ है? वो किससे जुड़ा हुआ है दोस्तों? कण्वाश्रम से, ठीक है। क्योंकि दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम से ही फिर उनके क्या हुआ था, किसका जन्म हुआ था? भरत का जन्म हुआ था, ठीक है। और फिर जिनके नाम पर ही हमारे देश का नाम भारत पड़ा, ठीक। तो दुष्यंत और शकुंतला का प्रेम प्रसंग जुड़ा है कण्वाश्रम से, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। किस गढ़वाली शासक के दरबार में नवरत्न रहते थे? बड़ा अच्छा प्रश्न है। तो कौन सा था शासक था दोस्तों? वो था फतेहपति शाह, ठीक है। तो फतेहपति शाह के दरबार में नौ रत्न हुआ करते थे, ठीक है। अंग्रेजों और गोरखों के मध्य में सिंगोली की संधि दोस्तों कब हुई थी? सिंगोली की संधि, जैसे कि आपको याद होगा कि भैया उस समय पर सुदर्शन शाह थे टिहरी में, और क्या कहते हैं उन्होंने अंग्रेजों से मदद मांगी थी, ठीक। तो अंग्रेजों ने फिर गोरखाओं को यहाँ से हटाया था, ठीक है। तो इनके मध्य में दोस्तों क्या हुई थी? सिंगोली की संधि हुई थी, और बार बार ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो कब हुई थी दोस्तों? ये हुई थी 1816 में, ठीक है। तो 1816 में सिंगोली की संधि हुई थी, ठीक है। अगला देखेंगे, गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार कब कर लिया था? तो खुड़बुड़ा का युद्ध हुआ था, कब हुआ था? 1804 में। तो 1804 में गोरखा और प्रद्युमन शाह के बीच में हुआ था खुड़बुड़ा का युद्ध, और इस समय पर गोरखों ने गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार अपना कर लिया था, ठीक है। अगला देखेंगे, टिहरी रियासत का भारत में विलय कब हुआ? 1949 में। गढ़वाल के इतिहास में झांसी की रानी की संज्ञा किसको दी गई है? तो गढ़वाल के इतिहास में दोस्तों झांसी की रानी की संज्ञा किसको दी गई है? तीलू रौतेली, ठीक है। बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है। नेपाल नरेश अशोक चल ने उत्तराखंड पर कब आक्रमण किया और कुछ पर्वतीय क्षेत्रों को अपने अधिकृत कर लिया था? तो अशोक चल ने दोस्तों कब किया था? ये किया था ग्यारह सौ बयानवे में, ठीक है। ग्यारह सौ बयानवे में नेपाल नरेश अशोक चल के द्वारा आक्रमण किया गया था, ठीक है। ग्यारह सौ बयानवे नहीं, सॉरी एक सेकंड, ग्यारह सौ इक्यानवे, ठीक है। ग्यारह सौ बयानवे नहीं दोस्तों, ग्यारह सौ इक्यानवे, ठीक है। ग्यारह सौ इक्यानवे में नेपाल नरेश अशोक चल ने उत्तराखंड पर आक्रमण किया था। इसको सही कर लेना, ठीक है। मैंने गलती से बोल दिया ग्यारह सौ इक्यानवे, ठीक है। मैंने ग्यारह सौ इक्यानवे एकदम से ध्यान नहीं दिया इस पर, ठीक है। कौन नागकटी रानी के नाम से प्रसिद्ध है? नागकटी रानी सभी लोग दोस्तों जानते हैं, रानी कर्णावती, ठीक है, रानी कर्णावती, ठीक है। जब उस समय पे नवाजत खान ने अपने सैनिक भेजे थे तो इन्होंने उनके नाक काट दिए थे, ठीक है। उस समय पर पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी, ठीक, क्योंकि इनकी पिता की मृत्यु हो गई थी, ठीक है ना। तो उस समय पे काफ़ी छोटे थे पृथ्वीपति शाह, तो महीपति शाह के पुत्र, ठीक, और महीपति शाह की क्या हुई? पत्नी हुई, ठीक, तो रानी कर्णावती, ठीक। अगला देखेंगे, कालसी देहरादून स्थित अशोककालीन शिलालेख की भाषा दोस्तों क्या है? तो इसकी क्या है? प्राकृत है, ठीक है, प्राकृत है, तो प्राकृत और पाली भाषा में लिखा गया है, ठीक है। आदि गुरु शंकराचार्य का समाधि स्थल कहाँ पर है दोस्तों? यह है केदारनाथ, अभी हमने पढ़ा 820 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोरखों ने कुमाऊं पर अधिकार कब किया? 1790 में। तैमूर लंग ने हरिद्वार पर कब आक्रमण किया? तो यह है दोस्तों तेरह सौ अट्ठानवे में, ठीक है। कुछ बुक में तेरह सौ अट्ठानवे दिया होगा, कुछ बुक में तेरह सौ निन्यानवे दिया होगा, तो तेरह सौ अट्ठानवे इसका सही आंसर है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से किस शासक को कुमाऊं का स्वर्ण काल बोला जाता है, ठीक है, स्वर्ण काल, कुमाऊं का स्वर्ण काल। तो किसको बोला जाता है दोस्तों? ये बोला जाता है जगत चंद को, ठीक है। तो जगत चंद के शासन को कुमाऊं का स्वर्ण काल बोला जाता है, ठीक है। अगला देखेंगे खगमरा किला, ठीक है, जिसको कि फोर्ट मोरा के नाम से जाना जाता है, ये अल्मोड़ा में अवस्थित है। इसका निर्माण किसने करवाया था दोस्तों? भीष्मचंद के द्वारा दोस्तों ये करवाया गया था फोर्ट मोरा। जितने भी किले आते हैं उनसे संबंधित प्रश्न आप जरूर पढ़ लेना, ठीक है। तो खगमरा किला किसके द्वारा किया करवाया गया था दोस्तों? भीष्मचंद के द्वारा करवाया गया था, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी किसने बनाया? श्रीनगर से हटाकर टिहरी को अपनी राजधानी दोस्तों किसने बनाया था? ये बनाया था सुदर्शन शाह ने, ठीक है। सुदर्शन शाह ने जब लास्ट में आपको पता होगा भाई जो सिंगौली की संधि हुई थी तो उस केस में क्या हुआ था, पूरे जो क्षेत्र है कुमाऊं क्षेत्र पर आधिपत्य कर लिया था अंग्रेजों ने, और बाद में श्रीनगर को आ, मतलब कि एक टिहरी रियासत को अलग से दे दिया गया था, ठीक है। तो श्रीनगर को हट को से हटाकर टिहरी को राजधानी किसने बनाया था? सुदर्शन शाह के द्वारा बनाया गया था, ठीक है। अगला देखिए, निम्न में से किसे अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि दी थी? ये भी प्रश्न बहुत बार आ चुका है, किसे अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि दी थी दोस्तों? किसको दी थी ये? ये दी थी आपकी कीर्ति शाह को, ठीक है। कीर्ति शाह को अंग्रेजों ने सीएसआई की उपाधि दी थी। टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके काल में हुई दोस्तों? ये हुई थी प्रताप शाह के काल में, ठीक है। ये प्रश्न बार बार रिपीट होते रहते हैं, ठीक। कुमाऊं और गढ़वाल पर गोरखाओं का शासनकाल बहुत ही अन्याय एवं अत्याचारपूर्ण था। इस अत्याचारी शासन को यहाँ की भाषा में क्या बोला जाता है दोस्तों? उसको बोला जाता है गोरख्याली, ठीक। कुमाऊं और गढ़वाल में जो इनका शासन था, कुमाऊं में तकरीबन 25 साल, गढ़वाल में साढ़े दस साल का जो इनका शासन था, तो वो दोस्तों ये बोला जाता है गोरख्याली बोला जाता है, ठीक है। बिसोन नामक पर्वत पर क्या स्थित है? टिहरी में अभी बताया, वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड, वशिष्ठ आश्रम, ये यहीं पर अवस्थित है। उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है, ठीक है। पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष निम्न में से कहाँ पर मिले हैं? ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो पर्याप्त मात्रा में कुषाणकालीन अवशेष दोस्तों वीरभद्र में भी मिले हैं, मोरध्वज में भी, गोविषाण में भी, उपरोक्त सभी जगह में मिले हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, परमार वंश की स्थापना कनकपाल ने चांदपुर गढ़ी में कब की थी? तो कब की थी दोस्तों? छह सौ अट्ठासी ईस्वी पूर्व में ये की थी, ठीक है। कुमाऊं क्षेत्र में भूमि निर्धारण की प्रणाली किसके द्वारा शुरू की गई थी? तो किसके द्वारा की गई थी दोस्तों? चंद राजाओं के द्वारा शुरू की गई थी, ठीक है। प्रजामंडल की मांग को लेकर जन आंदोलन किसके काल में हुआ था? प्रजामंडल की मांग को लेकर, देखिए प्रजामंडल की मांग को लेकर जो सबसे बड़ा जन आंदोलन था वो किसके समय पर हुआ था दोस्तों? किसके समय पर हुआ था? वो नरेंद्र शाह के समय पर हुआ था, ठीक है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है प्रजामंडल की मांग को लेकर, ठीक है, 1939, ठीक है। अगला देखेंगे, प्रजातांत्रिक शासन के लिए उन्नीस सौ उनचालीस में चार सदस्यीय प्रजामंडल की स्थापना निम्न में से किसके काल में हुई? तो अभी फिर बता दिया भाई ये किसके काल में हुई थी, ये नरेंद्र शाह के काल में हुई थी, ठीक है। ठीक, प्रजामंडल की स्थापना कहाँ हुई थी? देहरादून में। किसके द्वारा हुई थी? श्रीदेव सुमन के द्वारा हुई थी। अगला चलो प्रश्न देख लेते हैं। उत्तरां ब्रिटिश उत्तरांचल को संयुक्त प्रांत आगरा एवं अवध का अंग कब बनाया गया? ठीक है, तो कब बनाया गया था दोस्तों? ये बनाया गया था 1902 में, ठीक है, 1902 में। चलिए आगे बढ़ेंगे। पवार राजाओं के काल में निम्न में से कौन सा काव्य रचा गया? भाई पवार राजाओं के काल में कौन से काव्य रचे गए? सभी दोस्तों यहाँ पर ये जो काव्य हैं ये रचे गए। सुदूर सुदर्शनोदय काव्य, गढ़राजवंश काव्य, मानवोदय काव्य, ये दोस्तों उपरोक्त सभी पवार के समय पर रचे गए हैं, ठीक है। गढ़वाल पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करने हेतु गोरखाओं और राजा प्रद्युमन शाह के बीच देहरादून के खुड़बुड़ा मैदान में निर्णायक युद्ध जिसमें प्रद्युमन शाह वीर गति को प्राप्त हुए कब हुआ था? ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा डेट, सन तो सभी को पता है लेकिन थोड़ा सा डेट में आदमी कभी कभार कंफ्यूज हो जाता है। तो इसका राइट आंसर है चौदह मई 1804 में, ठीक है, चौदह मई 1804 में। अगला प्रश्न देखेंगे, निम्न में से कौन से सही हैं कथनों में से? चंद वंश की स्थापना सोमचंद ने की थी, बिल्कुल सही है, ठीक है, चंद वंश का संस्थापक दोस्तों सोमचंद ही माना जाता है, ठीक है। अगला देखिए, वर्तमान रुद्रपुर नगर की स्थापना रुद्रचंद्र ने की थी, ठीक है, ये भी दोस्तों बिल्कुल सही है, ठीक है, रुद्रपुर की स्थापना रुद्रचंद ने की थी। और गरुड़ की उपाधि किसको मिली थी? ज्ञानचंद को मिली थी, ठीक है, तो बिल्कुल सही है। गरुड़ की उपाधि दोस्तों किसको मिली थी? ज्ञानचंद, तो गरुड़ ज्ञानचंद, तो वन टू थ्री यानी कि तीनों के तीनों बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से किस पुस्तक में कश्मीरी राजा ललितादित्य मुक्तापीड द्वारा गढ़वाल क्षेत्र को जीतने का उल्लेख मिलता है? तो दोस्तों कौन सी है वो? राजतरंगिणी, काफी फेमस बुक है, कल्हण के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। कुमाऊं परिषद का कांग्रेस में विलय कब हो गया था? ठीक है, 1916 में जो कुमाऊं परिषद बनी थी इसका फिर बाद में कांग्रेस में विलय हो गया था, तो कब हुआ था? इसके बनने के 10 साल के बाद, 1916 के बाद 1926 में, ऐसे करके थोड़ा सा आप याद कर सकते हैं, ठीक है। कुमाऊं में अल्मोड़ा कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अभी हमने बताया था 1912 में दोस्तों, राजनीतिक चेतना को जागृत करने के लिए, ठीक है। कोटा खर्रा आंदोलन किसके हित में था? तो दोस्तों ये कोटा खर्रा आंदोलन किसके हित में था दोस्तों? ये भूमिहीनों के से संबंधित था, ठीक है। अगला देखेंगे, राजनीतिक जागरूकता हेतु अल्मोड़ा में डिबेटिंग क्लब की स्थापना कब की गई थी? तो कब की गई थी दोस्तों? ये की गई थी 1870 में, ठीक है, 1870 में। और फिर यहीं से 1871 में क्या निकला था? अल्मोड़ा अखबार निकला था, ठीक है। अगला देखेंगे, चनौदा सोमेश्वर अल्मोड़ा में शांतिलाल त्रिवेदी के प्रयास से गांधी आश्रम की स्थापना कब की गई थी? ये की गई थी 1937 में, ठीक है। अभी कुछ ऐसे प्रश्न जो कि बिल्कुल आपको टिप्स में याद होने चाहिए। प्रसिद्ध पेशावर कांड कब हुआ जिसमें हवलदार वीरचंद सिंह गढ़वाली निहत्थे अफगान स्वतंत्रता सेना पर गोली चलाने से इनकार कर दिया? तो क्या है इसका दोस्तों? 1930 इसका राइट आंसर है, ठीक है। अगला देखेंगे, पेशावर कांड से प्रभावित होकर किसने संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस मनाने की घोषणा की? तो ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसका राइट आंसर है मोतीलाल नेहरू। ठीक है, मोतीलाल नेहरू ने ही संपूर्ण देश में गढ़वाल दिवस बनाने की घोषणा की थी 23 अप्रैल 1930। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, अमृतसर कांग्रेस में गढ़वाल के किन दो नेताओं ने भाग लिया था? जब अमृतसर कांग्रेस अधिवेशन हुआ था अमृतसर में, तो उस समय पर गढ़वाल के दो नेताओं ने भाग लिया था, वो थे अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा और मुकुंदी लाल। ठीक है, बैरिस्टर मुकुंदी लाल। 1930 में गांधी जी के 78 नमक सत्याग्रह में से उत्तराखंड के थे, तो मैंने अभी आपको बताया था ज्योतिराम कांडपाल थे, भैरवदत्त जोशी थे, गोरखवीर खड़क बहादुर, यानी उपरोक्त सभी। ठीक है, तिलक और एनी बेसेंट से प्रेरित होकर किसने उत्तराखंड में होम रूल लीग आंदोलन चलाया था? ठीक है भाई, आपको पता है अल्मोड़ा में 1914 में हो गया था। ठीक है, वैसे कहाँ हुआ, भारत में कब हुआ था? 1916 में। ठीक है, तो अगर देखा जाए तो विक्टर मोहन जोशी, बद्रीदत्त पांडे, चिरंजी लाल, तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो उपरोक्त सभी के द्वारा दोस्तों चलाया गया था उत्तराखंड में होम रूल लीग आंदोलन। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, कौसानी में लक्ष्मी आश्रम की स्थापना निम्न में से किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, तो कौन है दोस्तों? वो है सरला बहन। ठीक है, हल्ला माइन। ठीक है, हाइला माइन बोलेंगे इसको। ठीक है, तो सरला बहन हाइला माइन, इनके द्वारा दोस्तों ये लक्ष्मी आश्रम की स्थापना कौसानी में की गई थी। ठीक है, अगला देखेंगे, गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड 1930 में से उत्तराखंड में कौन शामिल था? जो गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड हुआ था दोस्तों 1930 में, तो उत्तराखंड से दोस्तों वो कौन शामिल था? तो कौन दोस्तों शामिल था इसमें? इसमें कौन था शामिल दोस्तों? भवानी सिंह। ठीक है, तो गड़ोदिया स्टोर डकैती कांड में कौन सा शामिल? भवानी सिंह। ठीक है, अगला आगे बढ़ेंगे। नमक सत्याग्रह के दौरान अल्मोड़ा के नगरपालिका भवन में किसके नेतृत्व में तिरंगा फहराया गया? तो किसके नेतृत्व में फहराया गया था दोस्तों? बिस्नी देवी साहब। बाकी ये भी थे, कुंती वर्मा भी थे। ठीक है, कुंती वर्मा, जीवंती मंगला, लेकिन नेतृत्व था बिस्नी देवी शाह का। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे देखिए, किस महिला आंदोलनकारी को 1932 में जिंदा मुर्दा पकड़ने का आदेश दिया गया था? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ये दिया गया था कुंती वर्मा को। ठीक है, तो कुंती वर्मा इसका राइट आंसर है। ठीक, चलिए आगे बढ़ेंगे। गांधी जी ने उन्नीस सौ उनतीस में कौसानी में अपने कितने दिन प्रवास के दौरान अनासक्ति योग नामक गीता से भूमिका लिखी थी? तो 12 दिन इसका राइट आंसर है। ठीक है, अगला देखेंगे, बद्रीदत्त पांडे, हरगोविंद पंत, चिरंजी लाल शाह के नेतृत्व में चालीस हजार स्वतंत्रता सेनानी ने कब बागेश्वर में सरयू नदी में कुली बेगार प्रथा से संबंधित रजिस्टर को भाकर कुली बेगार प्रथा का अंत किया था? तो कब किया था दोस्तों? 13-14 जनवरी 1921 में। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो गया? बी वाला ऑप्शन इसका करेक्ट है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। देहरादून से राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत गढ़वाली नामक साप्ताहिक प्रकाशन कब शुरू हुआ था? चलो एक नया क्वेश्चन आया। ठीक है, तो गढ़वाली का जो दोस्तों कब हुआ था? 1905 में दोस्तों इसका प्रकाशन हुआ था। गढ़वाली नामक साप्ताहिक पत्रिका का प्रकाशन हुआ था। किससे? देहरादून से दोस्तों इसका प्रकाशन हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे।
लक्ष्मी आश्रम से संबंधित निम्न में से कौन सगी बहनें हैं जिन्होंने सर्वोदय का प्रचार प्रसार किया? तो वो कौन है दोस्तों? कमला एवं बसंती। ठीक, तो कमला एवं बसंती लक्ष्मी आश्रम से संबंधित बहनें हैं जिन्होंने सर्वोदय का प्रसार प्रसार किया था। ठीक है, आगे देखेंगे गांधी जी उन्नीस सौ उनतीस में चौदह जून से दो जुलाई तक कुमाऊं की यात्रा की थी, जबकि उसी वर्ष गढ़वाल क्षेत्र में या, यात्रा उन्होंने कब की? ठीक है, तो उसी वर्ष उनके द्वारा सोलह से चौबीस अक्टूबर तक, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में ही यात्रा गांधी जी के द्वारा दोस्तों की गई थी गढ़वाल क्षेत्र की। ठीक है, सोलह से चौबीस अक्टूबर तक। ठीक है, अगला देखेंगे भैया, अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन सा युग्म आपको बताना है कि गलत है? ठीक है, कौन सा युग्म इसमें से गलत है आपको बताना है। देखिए अभी हमने पढ़ा कि जो गढ़वाली है वो कहाँ से निकलता था दोस्तों? देहरादून से। ठीक है, पंडित गिरजादत्त नैथानी। ठीक है, बाकी देखिए युगवाणी सही है, देहरादून, कर्मभूमि, लैंसडाउन, शक्ति, अल्मोड़ा। ठीक है, अल्मोड़ा डिबेटिंग क्लब से निकला था। ठीक है, अगला देखेंगे, स्वतंत्रता आंदोलन में सल्ट की भूमिका की सराहना करते हुए किसने इसे कुमाऊं का बारदोली कहा था? ठीक, तो आपको मैं देखिए अभी जो मैंने ऊपर आपको एक्स्ट्रा फैक्ट्स बताए उससे आपके इसके सारे आंसर बन जाएंगे। महात्मा गांधी ने कहा था, ठीक है, कुमाऊं का बारदोली। ठीक है, राज्य में राजनीतिक चेतना के विस्तार हेतु हरगोविंद पंत तथा गोविंद बल्लभ पंत ने हैप्पी क्लब की स्थापना कब की थी? ठीक है, तो ये कब की थी दोस्तों? इन्होंने उन्नीस सौ तीन में की थी। ठीक है, उन्नीस सौ तीन में हैप्पी क्लब की स्थापना की गई थी। ये भी कई बार प्रश्न आ जाता है दोस्तों रिपीट होके। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद निम्न में से किसने अंग्रेजों के विरोध में काली कुमाऊं क्षेत्र में क्रांतिवीर नामक एक गुप्त संगठन बनाया था? किसने बनाया था दोस्तों? कालू मेहरा ने। ठीक है, चलिए डोला पालकी आंदोलन के संबंध में किसके नेतृत्व में हुआ था दोस्तों? ये हुआ था जयानंद भारती के। सत्रह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को राज्य के लगभग एक हज़ार क्रांतिकारियों ने अधिकार कर लिया था। ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। सत्रह सितंबर अठारह सौ सत्तावन के दोस्तों हल्द्वानी पर अधिकार कर लिया था। उस समय पर जो क्रांति हुई थी अठारह सौ सत्तावन की, तो उस समय पर सत्रह सितंबर अठारह सौ सत्तावन को राज्य के लगभग एक हज़ार क्रांतिकारियों ने हल्द्वानी पर अपना अधिकार कर लिया था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। उन्नीस सौ अड़तीस को पृथक राज्य की मांग हेतु दिल्ली में किसने गरदेश सेवा संघ की स्थापना करी थी? तो किसने की थी दोस्तों? श्रीदेव सुमन। ठीक है, इसको फिर बाद में हिमालय सेवा संघ का नाम दिया गया था। ठीक है, अगला देखेंगे, पृथ्वी राज्य की पृथक राज्य की मांग सर्वप्रथम श्रीनगर गढ़वाल में आयोजित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में उठाई गई थी। कब उठाई गई थी दोस्तों? ये उठाई गई थी उन्नीस सौ अड़तीस में ही। ठीक है, उन्नीस सौ अड़तीस में ही उठाई गई थी। ठीक है, उत्तराखंड क्रांति दल के विधायक जसवंत सिंह बिष्ट ने उत्तर प्रदेश विधानसभा में उत्तराखंड से संबंधित प्रथम प्रस्ताव कब रखा था? ठीक है, तो ये रखा था दोस्तों ये उन्होंने उन्नीस सौ नब्बे में। ठीक है, उन्नीस सौ नब्बे में उत्तराखंड के या उत्तराखंड क्रांति दल यूकेडी के विधायक थे जसवंत सिंह बिष्ट, इन्होंने उत्तर प्रदेश की जो विधानसभा में उत्तराखंड से संबंधित पहला अपना प्रपोजल रखा था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। निम्न में से कौन मसूरी कांड का शहीद नहीं है? ठीक है, मसूरी कांड में दोस्तों कौन कौन शहीद नहीं हुआ है आपको बताना है, ठीक है। अब लेकिन इसके लिए पहले आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन कौन उसमें शहीद हुए। तो देखिए धनपत सिंह, बेलमती चौहान, हंसा दनाई दोस्तों ये सब मसूरी कांड में शहीद हुए थे, लेकिन यशोधरा बेंजवाल इसमें शहीद नहीं हुई थी, ठीक है। अगला देखेंगे, प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा ने उत्तराखंड के राज्य की घोषणा लाल किले से कब की थी? तो ये कब की थी दोस्तों? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में, ठीक है। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ छियानवे में इनके द्वारा लाल किले से उत्तराखंड की घोषणा की गई थी, ठीक है। अगला देखेंगे, टिहरी रियासत के प्रथम राजा कौन थे दोस्तों? सुदर्शन शाह टिहरी रियासत के प्रथम राजा थे, क्योंकि इन्होंने टिहरी बसाया था ना, तो टिहरी रियासत के प्रथम राजा कौन थे? सुदर्शन शाह, ठीक है। अगला देखेंगे, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को निम्न में से किस राज्य की मांग को लेकर संसद में पत्र बम फेंका था? तो ये दोस्तों कौन थे? त्रिवेंद्र पंवार, ठीक है। इसके लिए फिर इनको भारी यातनाएं भी दी गई थी। तो तेईस अप्रैल उन्नीस सौ सतासी को किसने राज्य की मांग के लेकर संसद में पत्र बम फेंका था? तो थे त्रिवेंद्र पंवार, ठीक है। अगला देखेंगे, खटीमा गोली कांड कब हुआ था? खटीमा गोली कांड, ठीक है, खटीमा गोली कांड कब हुआ था? तो कब हुआ था दोस्तों ये? ये हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, ठीक है। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को दोस्तों खटीमा गोलीकांड हुआ था, ठीक है। अगला देखेंगे, मुजफ्फर रामपुर तिराहा गोलीकांड कब हुआ था? तो मुजफ्फर रामपुर तिराहा गोलीकांड कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को, ठीक है। गढ़वाल मंडल की स्थापना कब की गई? ये बार ये प्रश्न भी बार बार पूछा जा चुका है। देखिए गढ़वाल मंडल की स्थापना कब की गई थी दोस्तों? ये की गई थी नाइनटीन सिक्सटी नाइन में, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटी नाइन में दोस्तों गढ़वाल मंडल की स्थापना की गई थी और पौड़ी गढ़वाल को इसका मुख्यालय बनाया गया था, ठीक है। अगला देखेंगे, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? चलिए अभी देखा हमने खटीमा कांड है एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, बिल्कुल सही। मुजफ्फर कांड है दोस्तों दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे। मसूरी कांड दे रखा है आ, तीन सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, जो कि गलत है, ठीक है। तीन सितंबर नहीं है, क्या है? दो सितंबर। काला दिवस है एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे, ये आपका सही है, ठीक है। एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वन फोर्टी सेवन का दोस्तों क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। गैरसैंण में राज्य मंत्रिपरिषद की पहली बार बैठक कब हुई? ये भी एक अच्छा प्रश्न है दोस्तों। ये कब हुई थी दोस्तों? तीन नवंबर दो हज़ार बारह को गैरसैंण में राज्य मंत्रिपरिषद की पहली बैठक हुई, ठीक है। इसके बाद देखिए गैरसैंण में राज्य में दूसरे विधानसभा भवन का औपचारिक शिलान्यास कब किया गया? ये प्रश्न मैं आपको पहले बता चुका हूं दोस्तों, ये कब किया गया था? चौदह जनवरी दो हज़ार तेरह को, ठीक है। अगला देखिए, गैरसैंण में राज्य विधानसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? तो गैरसैंण में राज्य विधानसभा की प्रथम बैठक कब हुई थी दोस्तों? नौ से ग्यारह जून दो हज़ार चौदह।
ठीक है, ये बिल्कुल आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना, ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो राज्य गैरसैंण में राज्य विधानसभा की पहली बैठक 9 से 11 जून 2014 और विधानसभा का औपचारिक शिलान्यास 14 जनवरी 2013, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था दोस्तों? 1 अगस्त 1949। टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना दोस्तों किसके द्वारा की गई थी? सुखदेव सुमन के द्वारा की गई थी। निम्न में से कौन सा उत्तराखंड की प्राचीन प्रजाति नहीं है? ठीक है, प्राचीन प्रजाति नहीं है दोस्तों, ये बताना है, ठीक है। तो इसकी इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? खासी। यक्ष नाग किन्नर पाए गए खासी, गारो खासी, ये तो कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? असम, मेघालय, ठीक है। तो खासी ये कहाँ के ओर हो गए? ये प्राचीन प्रजाति नहीं है, ठीक है। अगला देखेंगे खुड़बुड़ा का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था 1804 में, ठीक है। कई बार इसके बारे में डिस्कस कर लिया, ठीक है। अगला देखेंगे संगोली की संधि 1815 यहाँ पर दे रखा, वैसे 1816 है, 1815-16 राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला देखेंगे परमार वंश का संस्थापक कौन है? आ, कौन है? कनकपाल है। पवार वंश के शासकों की प्रथम राजधानी दोस्तों कहाँ थी? चांदपुर गढ़ी थी। चांदपुर गढ़ साम्राज्य स्थापित कहाँ हुआ था दोस्तों? ये हुआ था चमोली में, ठीक है। डोलापाल के आंदोलन कहाँ पर है, किससे संबंधित है? शिल्पकारों से संबंधित है। किसने काशीपुर में प्रेम सभा की स्थापना की? ये एक अच्छा क्वेश्चन है। प्रेम सभा की स्थापना दोस्तों किसके द्वारा करी गई थी? काशीपुर में की गई थी। किसके द्वारा दोस्तों की गई थी? पंडित गोविंद बल्लभ पंत के द्वारा, ठीक है। तो काशीपुर में गोविंद बल्लभ पंत में, ठीक है। अगला देखिए सकलाना विद्रोह कहाँ पर हुआ था? सकलाना विद्रोह दोस्तों कहाँ पर हुआ था? कीर्तिनगर टिहरी में हुआ था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? टिहरी राइट आंसर है, ठीक है। अगला देखेंगे प्राचीन शैलचित्रों वाली लाखू गुफा कहाँ पर है? अल्मोड़ा में अवस्थित है, इसके बारे में बता दिया है, ठीक है। किस मुगल शहजादे ने श्रीनगर गढ़वाल में आश्रय लिया? सुलेमान सिको। कालू मेहरा का संबंध है क्रांतिवीर संगठन से, ठीक है। प्रद्युमन शाह द्वारा किस युद्ध में गोरखाओं के विरुद्ध लड़ते हुए शहीद हुए थे? 1804 खुड़बुड़ा। उत्तराखंड में पवार वंश का अंतिम शासक कौन था? मानवेंद्र शाह, ठीक है। मानवेंद्र शाह अंतिम शासक था दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है। उत्तराखंड में बहुप्रचलित शब्द गोरखियाणी प्र, प्र, प्रतीक है दोस्तों किसका है? क्रूरता का है। प्रजामंडल की स्थापना का क्या उद्देश्य था दोस्तों? कि जनता को टिहरी राज्य के कुशासन से मुक्त कराना, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस भाषा में लिखे गए हैं? तो ताम्रपत्र जो लिखे गए हैं दोस्तों किसमें लिखे गए हैं? आ, पाली भाषा में दोस्तों ये लिखे गए हैं, ठीक है। स्कंद पुराण में गढ़वाल क्षेत्र का वर्णन किस खंड के अंतर्गत आता है? तो गढ़वाल क्षेत्र दोस्तों क्या है? ये है केदार खंड, ठीक है। अब आप देख सकते हैं ये प्रश्न बार बार आते रहते हैं, ठीक है। अल्मोड़ा मुद्राएं किससे संबंधित है दोस्तों? ये कुड़िंद से संबंधित है, ठीक है, अल्मोड़ा मुद्राएं, ठीक है। अगला देखो कालसी का शिलालेख का किससे संबंधित है दोस्तों? सम्राट अशोक से संबंधित है, ठीक है।
ओके, कत्यूरों की दरबारी भाषा क्या थी? देखिए प्रश्न अब रिपीट ही हो रहे हैं, संस्कृत हो गया। कौन कत्यूर राजाओं की कुल देवी के रूप में पूजी जाती है? चलो ये सही है। ये कौन पूजी जाती थी दोस्तों? ये पूजी जाती थी नंदा देवी, ठीक है। नंदा देवी इनकी कुल देवी के रूप में पूजी जाती थी। गढ़वाल के पंवार वंश का संस्थापक कौन था? अरे यार ये तो बहुत बार आ गया, कनकपाल हो गया, ठीक है। अब प्रैक्टिस सेट आपको यही करवाने हैं। ब्रिटिश ने, ने गढ़वाल कुमाऊं पर आधिपत्य कब किया था? चलिए ये थोड़ा सा एक वैसा प्रश्न आ गया, ठीक है। तो ब्रिटिशों ने गढ़वाल कुमाऊं पर आधिपत्य कब किया था, ठीक है। तो वैसे देखा जाए तो यहाँ पर इसका जो आंसर है दोस्तों क्या बैठेगा, यहाँ पर देखा जाए तो अट्ठारह सौ सोलह आना चाहिए, ठीक है। तो 1816 वाला ऑप्शन तो है ही नहीं, तो उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। वैसे देखा जाए तो ईवी गार्डनर कब आया था? मई 1815 में आया था ना, फिर सिंगोली की संधि हुई थी। तो मई 1815 मान के चलो, जब जब आया अप्रैल 1815 में हुआ, फिर नियुक्ति इसको कब किया गया? मई 1815 में किया गया ना। तो मई 1815 आप मान लीजिए, मई 1815, तो अभी देखा जाए तो यहाँ पर अभी कोई भी ऑप्शन नहीं है, ठीक है। अगला देखिए, कोई कुली बेगार आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ? ये हुआ था बागेश्वर से शुरू हुआ था, ठीक है। किस विद्रोह को कुमाऊं का बारदोली बोला जाता है? सल्ट को बोला जाता है। कुमाऊं परिषद का गठन कब हुआ था? 1916 में हुआ था, ठीक है। चलिए थोड़ा सा <clears throat> एक अलग क्वेश्चन देख लेते हैं। चैतू तथा माणकू नामक चित्रकार को किस राजा ने अपने दरबार में आश्रय दिया था? तो ये किसने दिया था दोस्तों? सुदर्शन शाह ने दिया था, ठीक है। कनकपाल किस वंश से संबंधित है? पंवार वंश से संबंधित है। टिहरी रियासत के अंतिम राजा मानवेंद्र शाह, ठीक है। लोलापाल के आंदोलन जैनंद भारती, ठीक है। कुमाऊं क्षेत्र को क्या कहा जाता था प्राचीन साहित्य में? मानसखंड बोला जाता था। कार्तिकेयपुर वंश का संस्थापक मैंने पहले बोला बसंत देव, ठीक है। भारत जब आजाद हुआ तो टिहरी रियासत का राजा कौन था दोस्तों? मानवेंद्र शाह। कालसी अभिलेख किस वंश से संबंधित है दोस्तों? ये मौर्य से संबंधित है, ठीक है। खगमरा किले का निर्माण किस राजा ने करवाया था दोस्तों? ये करवाया था भीष्म चंद ने। अब यहाँ भीमचंद दे रखा तो भीष्म चंद होगा, ठीक है, ठीक। और मैंने थोड़ा गलती से इसको खगमरा किले को फोर्ट मोयरा बोल दिया था, फोर्ट मोयरा नहीं, लाल जो लाल मंडी का किला है दोस्तों उसको बुलाया था फोर्ट मोयरा, ठीक है। उस समय मैंने शायद थोड़ा जल्दबाजी में शायद इसको फोर्ट मोयरा बोल दिया था, ठीक ठीक। चलिए अगले बढ़ेंगे। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना <clears throat> कहाँ पर हुई थी? तो ये हुई थी दोस्तों कहाँ? देहरादून में, ठीक है। टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना, ठीक है। <clears throat> वर्ष 1935 से किस पत्र का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया? शक्ति, स्वाधीन प्रजा, समता, अल्मोड़ा अखबार। तो इसका राइट आंसर है समता दोस्तों, ठीक है। समता का प्रकाशन अल्मोड़ा से किया गया था मुंशी हरिप्रसाद टमटा के द्वारा 1935 में, ठीक है। अगला देखिए, कुमाऊं में चंद शासन का जन्मदाता कौन है दोस्तों? वो है राजा सोमचंद, ठीक है। दिल्ली में मुगल सुलेमान सिक सुलेमान सिक्कों को किस गढ़वाली राजा ने शरण दी थी? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? इसका है पृथ्वीपति शाह, पृथ्वीपाल शाह गलत लिख रखा, पृथ्वीपति शाह, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट बढ़ेंगे, केदार मंडल पर ललितादित्य के आक्रमण की जानकारी किससे मिलती है? तो वो मिलती है राज तरंगिणी से, ठीक है। ललितादित्य मुक्तापीड के द्वारा जो यहाँ पर आक्रमण किया गया था, ठीक है। अगला देखेंगे, उत्तराखंड में किस शासन को स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये भी अच्छा वो है क्वेश्चन, पूरा बताया जा रहा है कि किस शासनकाल को, तो कत्यूरी साम्राज्य के शासनकाल को दोस्तों स्वर्ण युग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अगला देखिए लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का, शाह पदवी प्रयोग करने वाला गढ़वाल का प्रथम राजा कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या है दोस्तों? बलभद्र शाह, ठीक है। बलभद्र शाह ने शाह पदवी का प्रथम बार प्रयोग किया था, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के एक सौ पचानवे क्वेश्चन। कोशिश मैंने पूरी करी है कि सारे क्वेश्चंस आपको करवा दिए जाएं। आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.